अभी हम यण संधि देख लेते हैं। यण संधि का नियम क्या है? इको यणची। इको यणचे में ही उसका अर्थ जुड़ा है। देखिए, इको यणची, इको मतलब अर्थ क्या है? इक, इक मतलब ई से लेकर क तक। देखिए, ई से लेकर क तक माहेश्वरी में सूत्राणि, सूत्र में क्या क्या आते हैं? ई, उ, रु, रू। तो ई, उ, रु, रू में ह्रस्व भी है और दीर्घ भी है। तो ई, उ, रु, रू के सामने वो स्वर छोड़ के भिन्न स्वर आ गए तो, मतलब ई के सामने ई छोड़कर कौन सा भी भिन्न स्वर आ गया तो उसका प्रकार जो है यण में बदल जाता है। मतलब यण, यण का अर्थ क्या है? अभी यण का अर्थ देखो, यण, यण मतलब ह य वरट में य, य है तो उधर से देखो ह निकाल दो तो य व र और ट निकाल दो, ट क्योंकि वो सूत्र का प्रत्याहार का वो लास्ट वाला वर्ड है तो वर्ण है तो वो निकाल दो। लण, लण में से ले लो ल तो हो गया य व र ल। तो नियम क्या है अच्छी तरह से समझ लेना, मैं एकदम अच्छी तरह से आपको समझा रही हूँ। यदि ई ई के बाद कोई भिन्न स्वर रहे तो, जैसे कि ई ई का क्या हो जाएगा, य हो जाता है और य पूर्ण वर्ण से मिल जाता है। मतलब ई के सामने ई नहीं, ई के सामने ई आ गया तो वो हो जाएगा दीर्घ, सवर्ण दीर्घ संधि। ई ई को छोड़ के कोई स्वर आया तो ओके, ठीक है। तो देखेंगे कौन सा स्वर आया तो क्या होता है। ई ई के सामने कौन सा भी भिन्न स्वर ई ई को छोड़ के जैसे आ गया तो क्या हो जाता है, य में रूपांतर हो जाता है। अभी देखो अति अधिक आचारः, अभी अति के नीचे एक एरो दिख रहा है तो ती में ई मिला हुआ है, ओके। अभी आचारः में आ है तो ई और आ, ओके, ई और या, तो हमारा नियम क्या है कि ई के सामने कौन सा भी स्वर आ गया तो वो य में बदल जाएगा। तो अभी य जो है उसको हम आ, उसको य को हमने जोड़ दिया आ, तो वो बन गया या, ओके। अभी तो अधि अधिक अति अधिक आचारः, अत अधिक या अधिक चारः बन गया अत्याचारः। आ, आ गई बात में, बात समझ में। अभी इधर देखो अति अधिक उक्ति ही, अति में जो ई है उसको हम पहले निकाल दो बाजू में, अभी उक्ति ही जो उ है वो उसको निकाल दो। तो ई के सामने तो पहला नियम क्या है कि ई के सामने कौन सा भी भिन्न स्वर आ गया तो वो हो जाएगा य। अभी य का यू कैसे बन गया? क्योंकि वो पहला वर्ण जो है वो उ है, तो य में हम उ मिला देंगे तो बन गया you. Okay, तो अभी अति, अति में का हमने तो वर्ण निकाल दिया तो उसका शब्द क्या बन गया? अत, और यू जो है वो लिख दिया, अत अधिक यू अधिक तिही बन गया अत्युक्ति। तो त अधिक यू बन गया त्यु, तो हो गया अत्युक्ति। ओके, अंडरस्टूड। ये इसमें पहला नियम है, ये नियम है। इको यणचि यण संधि में का ये पहला नियम है। अभी नेक्स्ट नियम देखेंगे। उ उ के बाद भिन्न स्वर रहे तो उ उ का व हो जाता है और वह पूर्व वर्ण से मिल जाता है। मतलब उ उ का व तो बन जाएगा, कोई भी भिन्न स्वर आ गया तो उ उ को छोड़कर, हाँ, तो उसका क्या होगा? व में होगा। ई ई का य में, उ उ का व में। जैसे कि उदाहरण देख लीजिए, सु, सु में क्या है? स अधिक उ है, ओके, स व्यंजन है, उ स्वर है, सु अधिक आगतम, आगतम जो है आ है, तो उ स में से उ निकाल दो बाजू में, उ हो गया, और स व्यंजन जो है वो अलग तरह से लिख के रख लो, ओके। अभी सु उ जो है वो व में कन्वर्ट हो गया, ओके, व्यंजन व में लिख लिया हमने, और उसके सामने जो है आ भिन्न स्वर, तो आ मिलके व में आ मिलके बन गया वा, है ना। तो हमें अभी क्या क्या जोड़ना है वो भी देख लो। स व्यंजन है, है ना, स कैसे व्यंजन हो गया वो तो मालूम है, क्योंकि स में से उ निकल गया, तो स और उ और आ मिलके हो गया वा, है ना, स, और तो अभी स वा बन गया स्वा, है ना, स्वागतम, तो ऐसे ये हो गया स्वागतम। अभी देखो मधु अधिक ऋते, मधु अधिक ऋते, मधु म लिख दो, ओके, म पूर्ण स्व वर्ण है क्योंकि उसमें अ मिला हुआ है। मधु मतलब अन्य, मधु के सामने रू आ गया, मतलब अन्य भिन्न स्वर आ गया है, है ना। तो मधु का जो है वो हम क्या कर देते हैं, ध व्यंजन अधिक उ, है ना। तो अभी मधु का जो भिन्न स्वर आया है उसके सामने रू, तो नियम के अनुसार उ का हो जाएगा व, तो व को व्यंजन लगा के वैसे ही रख दो। तो अभी रू जो है वो व में मिलके बन गया व्रू, है ना। तो अभी देखो मध अधिक व्रू, मध अधिक व्रू अधिक ते बन गया मधवृते।
ये अच्छी तरह से समझ में आ गया, मधवृते कैसे बन गया? हाँ, मधु अधिकरुते बन गया मधवृते। हम्म अभी नेक्स्ट देखेंगे तीसरा नियम, यण संधि का तो तीसरा नियम है, अगर यदि रू के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो, मतलब रू के सामने कोई भिन्न स्वर आए तो भी उसका क्या बन जाता है और या क्या हो जाता है। हम्म तो देखें, रू के बाद अगर कोई भिन्न स्वर आए तो उसका र में हो जाता है और वह पूर्व वर्ण के साथ मिल जाता है। जैसे देखिए, यानी अभी खाली हम रू का देखेंगे। हाँ, मातृ अधिक आनंद। हम्म मातृ में त में क्या है, रू है, ठीक है, माँ का माँ का माँ वैसे ही रखेंगे। अभी त को वर्ण विभाजन करो, त अधिक रू त्रु बन गया। हाँ, तो रू के सामने आ गया है आ, तो भिन्न स्वर आने पर जो नियम के अनुसार क्या होगा, र होगा, तो वह हम र लिख के नीचे उसके नीचे के नीचे र लिखा है। ओके, इतना तो समझ में आ गया है। हम्म और त हमने व्यंजन वो अलग करके लिख दिया है। अभी र में जुड़ेगा आ तो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रा हो जाएगा, है ना। तो वो रा हम त में मिलाएंगे, त अधिक रा बन गया त्रा, है ना। तो अभी देखो मात, है ना, मात अधिक रा अधिक नंदहा बन गया मात्रानंदः। और एक बार रूल समझ लो, रू के सामने कोई भी भिन्न स्वर आए तो उसका र में परिवर्तन होता है और वो र पहले जो व्यंजन है उसमें मिल जाता है। हम्म मात्रानंदः। अभी और एक रूल जो है उसके राइट साइड पे देखो, इसी तरह रू के बाद भिन्न स्वर रहने पर रू का ल हो जाता है। जैसे कि रू अधिक आकृति ही, ओके, नियम के अनुसार देखेंगे, नियम पता चल गया तो पता चलेगा। रू अधिक आकृति ही, ठीक है। तो रू जो है उसके रू भी स्वर है, हाँ, लेकिन हम कम प्रयोग करते हैं। रू स्वर में अगर उसके सामने भिन्न स्वर आ गया, अभी भिन्न स्वर मतलब रू छोड़ के, तो रू छोड़ के कौन सा आया है, आया है, मतलब भिन्न स्वर हो गया ना। तो नियम के अनुसार क्या होगा, ल में परिवर्तन होगा, है ना, उधर दिया है ल हो जाता है, तो रू को हम लिखेंगे ल, ठीक है। अभी उसके सामने जो आ है तो ल अधिक आ बन गया ला, है ना, तो ला लिख दो, ला अधिक कृति ही बन गया ला कृति ही, ठीक है। ये यण संधि का तीसरा नियम। अभी आगे देखिए, ए चो अय वायावह। एचो अय वायावह। इसका अर्थ क्या है? ये अयादि संधि का नियम है। ये अयादि संधि का नियम है। तो अयादि संधि क्या है वो हम देखेंगे। एचो मतलब क्या है? ए से लेकर च तक, ठीक है। तो अभी देखेंगे एक एक बात। ए के बाद कोई स्वर हो तो ए का अय बन जाता है। आकार पूर्व वर्ण से य आगे वर्ण से मिल जाता है। मतलब क्या है? ओके, अच्छी तरह से समझ लेना मैं क्या कर रही हूँ। ए के सामने कोई भी भिन्न स्वर आने पर, ओके, तो उसका अय बन जाता है। ओके, अभी देखेंगे अय कैसे वर्ण बन जाता है। हम्म, ने, ने में ए है, न अधिका ए, ने, ये बात में समझ में आ गई। ने के सामने भिन्न स्वर है, मतलब ए को छोड़ के भिन्न स्वर है, मतलब अनम, ओके, अ है, तो न के सामने मतलब न अधिका ए ने बन गया, ए के सामने भिन्न स्वर आया मतलब अ आया, तो ये बन गया अय, ठीक है, अय बन गया। हम्म, ये अभी क्या है हमारे रूल के सामने? हम्म, ने में का हमने ए निकाल दिया तो शब्द वर्ण बच गया न। ओके, अभी ए और अ मिलके बन गया अय, है ना, तो न में अ जाके बन गया न, और अय का जो य है वो हमने लिख दिया, तो न अधिक य अधिक नम बन गया नयनम। ओके, वही है अय, है ना, अय। अगर दूसरा कुछ हो, अभी हमने अय देख लिया, ओके, अय, अयादि संधि में अय देख लिया, अय हो गया। ये पहला रूल है अयादि संधि में, ये पहला रूल है कि ए के सामने भिन्न स्वर आ गया तो उसका बन गया अय। तो आय कब बन गए बनेगा वो भी देख लेना। ए के बाद कोई भिन्न स्वर रहे तो ए का आय भी हो जाता है। कैसे होगा आय वो भी देखेंगे अभी। हम्म, यानी ए प्लस भिन्न स्वर आय, एक एक बार आय भी बन जाता है। वो ए नहीं है, आई है। आई के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो उसका आय बन जाता है। ए का अय और आई का आय। तो ठीक है, देखो आई अधिक कोई भी भिन्न स्वर आ गया तो बन गया आय।
पूर्व वर्ण के से, अगले वर्ण से। देखो, नई अधिक अकहा, नई में आई है, अधिक अका, अकहा तो बन गया नई। हम्म नई अधिक अकया बन गया नायकः। तो ये नायकः कैसे बना है हम अच्छी तरह से जान लेंगे। ठीक है, नई को हम एक्सप्लेन करेंगे, न ए नई, ओके, ठीक है। वो अभी हमें क्या करना है, आय रूल है ना, आय रूल है ना, तो ये तो अभी समझ में आ गया कि न ए का हमने अलग कर दिया, नई को अलग कर दिया न ए में। अभी अकह को अलग करो, अ एक बार लिखो, कह एक बार लिखो, हो गया। अभी देखो न का जो व्यंजन है वो हम्म वैसे ही रखो। अभी ए और अ मिलके बन गया आय, है ना, तो जो आय, जो आय में जो आ है वो हम न में जोड़ देंगे तो बन गया ना, है ना। तो आय में जो आ है वो हम जोड़ देंगे ना में, तो बच गया य। तो य हम य, य जो व्यंजन है य, उसमें अकहा का अकह में जो अ है वो जोड़ देंगे तो बन गया वो य। तो कहा का कहा वैसे ही लिख देंगे तो बन गया नायकः। एक ध्यान में रख लो, अगर आई के सामने भिन्न वर्ण आ गया तो आय बन जाएगा, ए के सामने आ गया तो अय बन जाएगा। और एक उदाहरण देखो, विनय अधिका अकहा, ओके ठीक है, विनय का वी वैसे ही लग दो, ओके। नई है जो है नई, हाँ नई में हम कैसे करेंगे, न ए, ओके, तो न का वैसे ही लिख दिया। अभी आई के सामने अ है तो बन गया आय, कहा का कहा वैसे ही लिख देंगे। आय का आय जो है आ, आ में आ का न में मिल गया तो बन गया ना, और य अकहा में जो अ है वो य में मिल गया तो बन गया य पूर्ण, तो बन गया विनायक। ओके, अभी आगे देखेंगे, आई को आई के बाद कोई भिन्न स्वर रहे तो आई का आय हो जाता है। आय आकार पूर्ण वर्ण से एवं य आगे वाले से मिल जाता है। वही हमने देखा, एक और एक बार देख लीजिए, नायकः विनायकः। ठीक है, अभी ओ, हमने अभी ए और आई देखा, अभी हम ओ और औ देख लेते हैं। ओ के बाद कोई भिन्न स्वर आया तो वो अव बन जाता है। हम्म देखिए, ओ प्लस भिन्न स्वर अव, पूर्व वर्ण से अगले वर्ण से, ये क्या है हम अच्छी तरह से देख लेंगे, वो कंफ्यूज मत लो। पूर्व मतलब लेफ्ट, अगले वर्ण मतलब राइट, ओके। पो अधिक इत्रम, हम्म पो में क्या है, प अधिक ओ, ठीक है, वो लिख के रख लो। अभी इत्रम का ई लिखो, ठीक है। अभी नियम के अनुसार प। प का प वैसे ही लिख ला, लिख लो, बाद में हम क्या करेंगे देखेंगे। ओ अधिक ई बन गया अव, जो अव जो है वो प के व्यंजन में जुड़ जाएगा अ, तो बन जाएगा प। ठीक है, अभी व जो है व, व जो है अगले वर्ण के हिसाब से वो जुड़ जाएगा, तो व में ई मिल गया, ह्रस्व ई है ना इत्रम में, तो हो गया पवि, तो पवि पवि लिख दिया। अभी उसके सामने जो है त्रम वो वैसे ही लिखेंगे, बन गया पवित्रम। नेक्स्ट देखेंगे, यदि औ के बाद भिन्न स्वर रहे तो औ का आव होकर आ पूर्व वर्ण के से एव व आगे वाले वर्ण से मिल जाता है। अगर मैं ऐसे बताऊंगी तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, अभी एग्जाम्पल देखो तो समझ में, यानी कि औ के सामने कौन सा भी भिन्न स्वर आए तो वो आव बन जाता है, ये ध्यान में रख लो, आव, ओके, वह व्यंजन है। जैसे आव पूर्व वर्ण से आगे वाले वर्ण से, ओके, देखिए क्या है, पौ अधिक अकह, पौ अधिक अकह में क्या है, पौ कैसे बन गया वो देखो, प अधिक औ बन गया पौ, उसके सामने अक है, अ मतलब भिन्न स्वर आया है, पौ अधिक अकहा, ठीक है, तो पौ को हम डिवाइड करेंगे प औ, उसके सामने जो अ है वो वैसे ही लिख लेंगे, ठीक है। अभी देखो प, अभी ये क्या है, औ और अ मिलके बन गया आव, हम्म, तो आव नीचे लिख लिया। आव में, आव में जो आ है वो प में मिल जाएगा तो बन जाएगा पा। व, व जो व्यंजन है उसके सामने अकह का जो है अ वो मिल जाएगा तो पूर्ण वर्ण हो गया व, तो बन गया पावकः। ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल हम जब इसके बाद में होगा ना तब हम देखेंगे कि मैंने डेढ़ सौ या दो सौ एग्जाम्पल्स इसके निकाल के रखे हैं सबके, तो हम वो देखेंगे। हम्म, अभी वो औ का आव हो जाएगा और ओ का अव, इसलिए इसको क्या कहते हैं, एचो, एचो क्या कहेंगे, एचो अय वायावह, ओके, इसलिए हम इसको कहते हैं अयादि।